हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं गांव के देसी तरीके से लेके आई हूँ गुलगुले की रेसिपी। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप चीनी ली है, उसको एक बर्तन में डाल लिया है। आप चीनी की जगह गुड़ भी ले सकते हो, गुड़ से भी बहुत टेस्टी बनते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो कप पानी। पानी हम शुरू में कम ही डालेंगे क्योंकि हमें पहले चीनी को पिघलाना है। हम एक चम्मच की सहायता से हिलाते हुए चीनी को पानी में मिला लेंगे घोल। जब तक हिलाते रहेंगे जब तक हमारी चीनी पानी में अच्छे से घुल ना जाए। देखो हमारी चीनी पानी में घुल गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आटा। आज हम हेल्दी बना रहे हैं। मैं यहाँ पे मैदा और किसी चीज़ का यूज नहीं करूँगी। यहाँ पे मैंने पहले लिया है एक कप आटा, आधा कप डाल के थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। हम इसमें एक साथ आटा नहीं डालेंगे, नहीं तो गुठली पड़ जाएंगी। तो वो जो आधा कप बचा था वो भी इसमें डाल दिया है। अब एक बार अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। आज हम गांव के बिल्कुल देसी तरीके से हेल्दी गुलगुले बना रहे हैं। यहाँ पे दूसरा कप आटा ले लिया है, आधा कप डाल के इसको मिक्स कर लेते हैं, जिससे हमारी जो बैटर बनाएंगे उसमें गांठें ना पड़े। जो हमारा आधा कप आटा बचा हुआ है उसको भी हम इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और बैटर को अच्छे से मिला लेते हैं। जो थोड़ी बहुत गांठें पड़ी हैं उनको भी ख़त्म कर लेते हैं। ऐसे मिक्स करेंगे तो हमारी जो गांठें हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। इसमें मैंने एक चुटकी नमक डाला है और यहाँ पे तीन चार इलायची को कूट के उसका पाउडर बना लिया, वो भी जिससे हमारे गुलगुले का टेस्ट है वो और भी अच्छा आए। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हमारे गुलगुले का जो बैटर है वो इस तरह का होना चाहिए, ना तो गाढ़ा और ना ही पतला। अब हम गैस पे रखेंगे एक कढ़ाई और गैस ऑन कर लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। आप जिस भी तेल में, घी में, जिसमें भी खाते हो वो डाल लें। यहाँ पे मेरा तेल गर्म हो गया है। मैंने एक बैटर का थोड़ा सा टुकड़ा डाल के देख लिया था कि ये गर्म हो गया है। हम थोड़ा सा बैटर है वो हाथ में लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे। हमें ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं डालने हैं क्योंकि ये तेल में जाने के बाद फूल भी जाते हैं। गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम के बीच में रखना है और इन्हें अलट पलट करते हुए जब तक इनका कलर चेंज नहीं हो जाता, गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते, तब तक हम इन्हें सेक लेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। गाँव के लोग तो अक्सर बना के खाते ही रहते हैं। तो मैं दिखाती हूँ आपको, हमारा एक बैच तो सीख के तैयार हो गया है। तो इन्हें हम निकाल लेते हैं और देखो इनका कलर भी चेंज हो गया है। आप इन्हें गांव के Malpua भी कह सकते हो क्योंकि लोगों को ये गांव में बहुत ही पसंद आते हैं। इसी तरह से हम दूसरा बैच भी सेक लेंगे। थोड़ा सा बैटर हाथ में उठाएंगे।
अगर आप इन्हें हाथ से नहीं डालना चाहते हो तो आप इन्हें चम्मच से भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने हाथ से ही डाल दिया। हम थोड़ा-थोड़ा बैटर है वो डालते जाएंगे। एक बार में हमें इतना ही डालना है जितना हमारा कढ़ाई में आ जाए, उस हिसाब से आप इसमें डालें। तो देखो हमारा दूसरा बैच भी सिक रहा है। हमने गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। तो देखो हमारा दूसरा बैच भी सिक के तैयार हो गया है। इसी तरह से मैं सभी गुलगुले फ्राई कर लूँगी, तल लूँगी। और यकीन मानिए इतने टेस्टी लाजवाब गुलगुले बनके तैयार हुए हैं, बहुत ही टेस्टी झटपट से फिनिश हो गए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। हेल्दी रेसिपी है, हमने आटे से बनाया है, आप इन्हें मैदा से भी बना सकते हो, मैदा सूजी से भी, लेकिन मैंने तो प्योर आटे से ही बनाया है। अंदर से देखो कितनी जाली आई है इसमें, और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लाजवाब है। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।